Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए Kendriya Vidyalaya का पीरियोडिक टेस्ट सेकंड का क्वेश्चन पेपर। ये क्लास फोर्थ का मैथ्स का क्वेश्चन पेपर है जिसे मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा। ये लास्ट ईयर का ही क्वेश्चन पेपर है जिसे आप यूज़ कर सकते हो PT 2 एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। ये जो क्वेश्चन पेपर है इसकी टोटल वेटेज 40 मार्क्स की है और इसके आंसर राइटिंग के लिए आपको 1 आवर 30 मिनट्स दिए जाएंगे। जैसे ही आपको ये क्वेश्चन पेपर मिलेगा, सबसे पहले आपको अपनी डिटेल फिल करनी होगी। आपको अपना नाम, roll number, section, date, day, ये सारी जानकारी आप फिल कर देंगे क्वेश्चन पेपर के ऊपर। उसके बाद आपकी क्वेश्चन पेपर में आपको बताया जाएगा कि ये जो क्वेश्चन पेपर है इसे 4 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यानी कि 4 इसकी कॉम्पिटेंसी है जिसकी बेसिस पे क्वेश्चंस आपके लिए फ्रेम किए गए हैं। ठीक है, इसके बाद स्टार्ट होता है आपका रियल क्वेश्चन पेपर, जिसके अंदर सबसे पहली जो कॉम्पिटेंसी है नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग, इस बेस पे जो क्वेश्चन है पहले हम उसे डिस्कस करेंगे। तो जैसे ये स्क्रीन पर आप क्वेश्चन देख सकते हो, ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 1। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है write the fraction for the following. जैसे यहाँ पे 1/4 है, 1/4 के लिए आपको फ्रैक्शन लिखने के लिए बोला जा रहा है, तो 1 डिवाइड बाई फोर्थ अगर लिख देंगे आप तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है list any two things from the surrounding which can be used to draw a circle. Circle draw करने के लिए किसी भी दो चीज़ों के नाम आपको यहाँ पे लिखने के लिए बोला जा रहा है। जैसे कॉइन जो है आप उसे यूज़ कर सकते हो सर्कल ड्रॉ करने के लिए। इसके अलावा किसी भी बोतल का जो कैप होता है, ठीक है, यानी आप लिख सकते हो कि बोतल कैप जो है इसे भी आप यूज़ कर सकते हो, अ, सर्कल ड्रॉ करने के लिए। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं जिसे आप यूज़ कर सकते हो सर्कल ड्रॉ करने के लिए। इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं तो आप उनका नाम भी लिख सकते हो। ठीक है, अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए question number third. Third question में आपको बोला जा रहा है फिल इन दी ब्लैंक्स। अब ये जो ब्लैंक्स गिवन है इन ब्लैंक्स में हमें कुछ वैल्यू फिल करनी है। जैसे फर्स्ट पार्ट देखो, इसमें आपको बोला जा रहा है 1 जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है dash divides the circle into two equal halves. अब देखो वो कौन सी लाइन होती है, लाइन सेगमेंट होता है जो सर्कल को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। तो ये जो पोर्शन है इसे हम क्या बोलते हैं, डायमीटर बोल देते हैं। तो आप अपने आंसर में यहाँ डायमीटर लिख सकते हैं कि डायमीटर क्या करता है, सर्कल को टू, टू होल्स में, टू पार्ट्स में से डिवाइड कर देता है। उसके बाद नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है कि 5 मीटर, ठीक है, 5 metre is equal to dash centimetre. हमें यहाँ पे क्या करना है, ये जो 5 मीटर है, ठीक है, 5 मीटर को हम 5 एम भी लिख सकते हैं। इसे अगर हमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना हो, इसके लिए आपको क्या करना है ये आपसे बोला जा रहा है। तो सिंपल सा फार्मूला लगाओ और ये जो सेंटीमीटर में इसे कन्वर्ट करके अपना आंसर लिख दो। ठीक है, अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए question number fourth. Fourth question में आपको बोला जा रहा है write the fraction number whose numerator and denominator are. अब देखो न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर की वैल्यू आपको दे रखी है, तो आप जानते हो अगर नंबर आपको क्रिएट करना है एन बाई डी लिखेंगे और इस तरह से आप नंबर क्रिएट कर सकते हो। जैसे ये क्या हो गया, फोर बाई सिक्स हो गया। फर्स्ट पार्ट तो मैंने आपको करवा दिया। सेकंड पार्ट में एन और डी की वैल्यू दे रखी है, ये आप खुद से कर सकते हैं, जो कि आपका आंसर क्या हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है name the parts in the circle given below. अब इस सर्कल के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं उनके नाम क्या है ये आपको लिखने के लिए बोला जा रहा है। तो सबसे पहले जो सेंटर में ना पॉइंट ए है, ठीक है, इस यहाँ पे मेंशन नहीं है, ए पॉइंट है, इसके बारे में बताओ। तो ये आपका क्या हो गया, सेंटर है, ये बिल्कुल एकदम इसको सेंटर ही बोलते हैं, तो आप यहाँ सेंटर लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट आपसे बोला जी एस टी क्या है, एस टी कॉर्ड है इसका, ठीक है, तो आप कॉर्ड लिख दोगे। ए बी, ए बी यहाँ पे क्या है, रेडियस है, तो आप रेडियस अपने आंसर में लिख सकते हैं, ए बी रेडियस है। उसके बाद ओ सी यहाँ पे क्या है, डायमीटर है, तो आप लोग यहाँ पे डायमीटर अपने आंसर में लिख सकते हैं। तो इस तरह से सर्कल के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं इनकी बारे में आपको यहाँ लिखने के लिए बोला जा रहा है। वन बाय वन सभी को रीड करेंगे इस डायग्राम से और उसके बाद यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, अगर आप चारों सही कर देंगे तो आपको फोर के फोर मार्क्स मिल जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए सेकंड कॉम्पिटेंसी, वो ये है आपकी एबिलिटी टू कंप्यूट, ठीक है। नेक्स्ट कॉम्पिटेंसी हमारी आ गई और इसके अंदर आपको बोला जा रहा है, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि observe the pattern and fill in the boxes. अब देखो यहाँ पे ना टेन, टेन के बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन के बाद ट्वेंटी, अब डैश डैश है, ठीक है। तो जैसे आप ये देखोगे टेन एंड फिफ्टीन के बीच का जो गैप है वो फाइव का गैप है, ठीक है, यानी कि इसके अंदर क्या हो रहा है, फाइव प्लस हो रहा है। फिफ्टीन एंड ट्वेंटी को देखोगे इनके बीच का गैप कितना है, फाइव है, तो यहाँ पे भी फाइव प्लस करके लिखा जा रहा है। अब मुझे नेक्स्ट नंबर लिखना है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, फाइव को प्लस कर दूंगा, तो फाइव प्लस करोगे ट्वेंटी में तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अब नेक्स्ट एक और लिखना है तो मैं अगेन क्या करूंगा, फाइव को प्लस करूंगा, ट्वेंटी फाइव में फाइव प्लस करोगे आपके पास थर्टी हो जाएगा। और आगे निकालना है तो चाहो तो आप और आगे भी निकाल सकते हो कि फाइव प्लस करो और आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा, यानी फाइव फाइव एड ऑन होते चले जा रहे हैं इस पैटर्न के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट है सेवंथ क्वेश्चन। सेवंथ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कंप्लीट द फॉलोइंग पैटर्न। अब यहाँ पे भी जो पैटर्न क्रिएट हो रहा है उसे भी आपको कंप्लीट करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे इस फोर्टीन को देखो, फोर्टीन को टू पार्ट्स में यहाँ डिवाइड किया गया है, ठीक है। फोर्टीन में अगर हम फाइव और नाइन को प्लस करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, फोर, ये, जो फोर्टीन है, जो फाइव और नाइन इन दोनों को प्लस करते हैं फोर्टीन आ जाता है, ठीक है। इसी तरह से आपको ये बताना है कि जो थर्टी फाइव है, ठीक है, उसमें फोर्टीन और कौन सा नंबर प्लस करेंगे तो थर्टी फाइव आएगा। इसे कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव में से इस फोर्टीन को माइनस करके अपना नंबर निकाल लेते हैं। जब आप माइनस करोगे यहाँ तो वन आ गया और थ्री में से वन माइनस करोगे टू आ गया, यानी ट्वेंटी वन आ गया आपके पास, ठीक है। अब ट्वेंटी वन क्या है, ट्वेंटी वन क्या है, ये आपके पास ट्वेल्व प्लस नाइन, इन दोनों को प्लस करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, तो आप कहोगे सर ट्वेंटी वन आ जाएगा। तो ये जो मिसिंग नंबर था हमने क्या किया, थर्टी फाइव में से फोर्टीन माइनस करके निकाल लिया। या एक तरीका और है आपके पास, आप नाइन को और ट्वेल्व को प्लस कर लो, ठीक है, इस तरीके से भी आप ट्वेंटी वन निकाल सकते हो। दोनों में से किसी भी मेथड से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में यानी एट्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है using a compass draw a circle Of radius 4 centimetre. यानी इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले आप रेडियस ड्रॉ करेंगे और इसका जो वैल्यू है आपके पास, लेंथ जो आपके पास 4 सेंटीमीटर है, तो ये 4 सेंटीमीटर वाला पहले आप एक रेडियस ड्रॉ कर लेंगे। कुछ भी नाम दे दो, जैसे इस सेंटर का नाम ओ रख देते हैं और इस पॉइंट का नाम ए रख देते हैं। उसके बाद आपको इस तरह से सर्कल ड्रॉ करके दिखा देना है और आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बस ध्यान रखना है आपको ये कंपास यूज करना है और पेंसिल बिल्कुल शार्प होनी चाहिए, खुद से मैनुअली ड्रॉ नहीं करना है, कंपास और पेंसिल वगैरह प्रॉपर यूज करके अच्छे से ड्रॉ करके आपको दिखा देना है। ठीक है, आप चाहो तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिख दो ताकि आपको पूरे मार्क्स मिल सके, कहीं पे भी आपके मार्क्स ना कटे। ठीक है, इसलिए आप ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मूव करते हैं फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 9, जो ये आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। इसमें आपको बोला जा रहा है सॉल्व द फॉलोइंग। अब ये जो वैल्यूज है यहाँ आपको सॉल्व करने के लिए बोला जा रहा है कि two plus six, two divide by six है और ये आपके पास प्लस में वन बाई सिक्स है, तो दोनों का बेस सेम है, तो हम लोग क्या करेंगे, 6 नीचे लिख देंगे और आपके पास ये 2 और 1 जो है इसे आप प्लस कर लोगे, तो आपके पास ये क्या आ गया, थ्री बाई सिक्स आ गया। आंसर यहाँ भी छोड़ सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स होता है, तो आप आंसर लिखेंगे वन बाई टू। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट देखो, आप यहाँ पे देखोगे two by four minus one by four, यहाँ पे देखोगे तो दोनों का बेस सेम है, यहाँ पे टू बाई फोर और यहाँ one by four, base same है। जब बेस सेम है तो आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर सकते हो और नीचे 4 लिख सकते हो। उसके बाद ये 2 जो पहले आ रहा है 2 लिख लोगे, माइनस का साइन है वो यहाँ लिख लोगे और 1 लिख लोगे। तो इस तरीके से आप इसे लिख सकते हो। माइनस करने के बाद वन बाई फोर आ गया। अब ये तो ऑलरेडी सिंपली फॉर्म है, सिंपल फॉर्म है, ठीक है, इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई हम इसे नहीं कर पाएंगे, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर टेंथ। टेंथ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है फिल इन द बॉक्सेस। अब देखो रेडियस दे रखा है, डायमीटर दे रखा है, इनकी मैचिंग करनी है हमें, कुछ इस तरह से बोला जा रहा है। नहीं भाई, यहाँ पे हमें ब्लैंक स्पेस और देना चाहिए था ताकि हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करके अपना आंसर निकाल सके। ठीक है, चलो देखो, अब यहाँ पे रेडियस 5 सेंटीमीटर दे रखा है, अगर मुझे डायमीटर निकालना है तो मैं क्या करूंगा, इस 5 को 2 से मल्टीप्लाई करूंगा, तो आंसर क्या आएगा, 10 आएगा। 10 के साथ सेंटीमीटर और लगा देंगे। अब ये देखो यहाँ 8 दे रखा है डायमीटर, तो अगर मुझे रेडियस निकालना है तो 8 को मैं क्या करूंगा, 2 से डिवाइड करूंगा, 2 के टेबल से डिवाइड करूंगा 8 को, तो मेरे पास रिजल्ट क्या आएगा, 4 आएगा, 4 सेंटीमीटर लिख लेंगे। इसी तरह 9 दे रखा है आपके पास रेडियस, तो आप डायमीटर निकालोगे तो 9 मल्टीप्लाई बाय 2 करोगे और आपके पास ये 18 सेंटीमीटर रिजल्ट आ जाएगा। 22 आपके पास डायमीटर दे रखा है, ठीक है, तो 22 को आप डिवाइड करोगे 2 से तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, 11 आ जाएगा। तो 11 सेंटीमीटर आपके पास ये रिजल्ट आ गया। इस तरीके से आप इस टेंथ क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। जब भी आपको रेडियस कैलकुलेट करना हो तो आप क्या करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे, और जबकि आपको डायमीटर कैलकुलेट करना हो तो आप क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ये लास्ट कॉम्पिटेंसी। इस कॉम्पिटेंसी में आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, जैसे इसकी हेडिंग है, वर्ड प्रॉब्लम्स दिए जाएंगे जिसे आपको सॉल्व करना होगा। जैसे ये क्वेश्चन नंबर 11 देखो, इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है colour 2 Parts blue and three parts red and write fraction for the both both the circle both the colour. अब देखो ब्लू कलर और रेड कलर, ठीक है। जैसे यहाँ क्वेश्चन में बोला जा रहा है टू पार्ट, टू पार्ट जो है इसके उसको आपको ब्लू इसके ब्लू कलर में फिल करना है, ठीक है भाई। टू पार्ट जो है इसे ब्लू कलर में, जैसे इस वाले पार्ट को ब्लू कलर में कर लो, ठीक है, ब्लू कलर में। अच्छा, इसके इसके अलावा इस वाले पार्ट को हम कर लेते हैं, इसे मैंने क्या किया, ब्लू कलर में कर दिया, ठीक है। आप पूरा कलर कर देना, मैं तो बस आपको निशान लगा के दिखा रहा हूँ कि ये टू पार्ट को मैंने ऐसे ही कलर कर दिया। और इसके अलावा नेक्स्ट आपको ये भी बोला जा रहा है कि आप थ्री पार्ट को रेड कलर में कर दो। चलो ठीक है भाई, रेड कलर में थ्री पार्ट्स को मैं कर देता हूँ कलर, ठीक है। ये मैंने रफली रफली ऐसे कलर कर दिया। अच्छा, इतना करने के बाद यानी कि आपने ब्लू कलर में भी कर दिया, रेड कलर में भी कर दिया। अब इसके फ्रैक्शन को लिखो, ठीक है। तो फ्रैक्शन लिखने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ब्लू की बात करते हैं। टू पार्ट को कलर किया आपने और रेड में क्या किया, थ्री पार्ट को कलर किया। और टोटल ब्लॉक्स कितने बन के आ रहे हैं, one two three four five six seven eight, ठीक है, यानी कि टू बाई एट हो गया रेड वाला, ठीक है, नहीं ब्लू वाला। और रेड वाले की बात करें तो रेड वाला आपका कितना हो गया, थ्री बाई एट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं। हाँ, चाहो तो ब्लू वाले को थोड़ा सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, टू वन जा टू और टू फोर जा एट, इसको सिंप्लीफाई करके यानी कि वन बाई फोर भी अपना आंसर निकाल सकते हो। थ्री ये जो रेड वाले में नहीं हो पाएगा क्योंकि थ्री के टेबल में एट नहीं आता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे अपना आंसर छोड़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ट्वेल्थ क्वेश्चन। ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है draw a circle and divide it it in four equal it is in four equal parts and shade three by four part of it. देखो सबसे पहले तो आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, ठीक है। चलो भाई, इस तरह से एक सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिया, इसे फोर इक्वल पार्ट्स में ड्रॉ करना है, डिवाइड करना है, तो मैंने इसे फोर इक्वल पार्ट्स में इस तरह से कर दिया। अब उसके बाद बोला जा रहा है कि थ्री बाई फोर पार्ट जो है ना, यानी कि टोटल फोर पार्ट बन के आ रहे हैं, इसमें थ्री पार्ट को आप शेड कर दीजिए यानी कलर कर दीजिए, ठीक है भाई। मैंने ये थ्री पार्ट को कलर कर दिया, ठीक है। बस इतना सा काम करना है। पहले सर्कल ड्रॉ करने के लिए बोला जा रहा है, सर्कल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इसे फोर पार्ट में डिवाइड करने के वो भी कर दिया। उसके बाद कह रहा है थ्री बाई फोर पार्ट को शेड कर दो यानी कलर कर दो, शेड करके दिखा दो, तो थ्री पार्ट में मैंने शेड भी कर दिया। तो ये काम आप कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से आपका ये ट्वेल्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। देखो ये है आपके लिए question number thirteen. Thirteen question में आपको बोला जा रहा है कि there are five almirah in the house, if one almirah has three shelf, find the total number of shelf. अब अगर हमें total number of shelves calculate करना है तो हम लोग क्या करेंगे, इसे सॉल्व करने के लिए यहाँ पे वन अलमीरा के अंदर जैसे आपको बोला जा रहा है कि पहले तो नंबर ऑफ अलमीरा पता होना चाहिए, तो फाइव अलमीरा है, फाइव ले लिया। वन अलमीरा के अंदर आपके पास कितने सेट्स है, तो वो आपको बताया जा रहा है वन अलमीरा के अंदर थ्री है, थ्री सेल्फ्स है, तो फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री कर लोगे तो आप यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करोगे आपके पास ये फिफ्टीन आ जाएगा। तो आप टोटल सेल्फ्स के जो नंबर आपके पूछे गए वो कितना आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि total number of shelf is equal to five multiply by three that is equal to fifteen, ठीक है। तो फिफ्टीन सेल्फ्स भी आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपने थर्टीन क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए फोर्टीन क्वेश्चन। फोर्टीन क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि there are two hundred passenger in a in a train coach, if one by two of them are male, how many females are there. देखो अब नंबर ऑफ फीमेल्स पैसेंजर हमें कैलकुलेट करना है, तो सॉल्व करने के लिए आप यहाँ लिख दोगे कि नंबर ऑफ फीमेल पैसेंजर, ठीक है। पहले तो आप ये लिख सकते हो नंबर ऑफ फीमेल्स भी लिख सकते हो डायरेक्ट, ठीक है। अब टोटल आपके पास क्या है, टू हंड्रेड है, टू हंड्रेड में से हाफ तो मेल है, वन बाई टू, तो वन बाई टू ही कितने होंगे, वो फीमेल होंगे। तो आप उसे डिवाइड करोगे तो ये टू वन जा टू और ये टू वन जा टू हो गया, बाकी जो डबल जीरो वो यहाँ लिख लोगे, यानी कि आप ये कह सकते हो हंड्रेड आपका आंसर आ गया, यानी कि हंड्रेड पैसेंजर फीमेल है और हंड्रेड ही पैसेंजर मेल हो गए, दोनों के नंबर आपने कैलकुलेट कर लिए। अच्छा, इतना करने के बाद जैसे इसे कंप्लीट करेंगे तो अब आप अपने इस क्वेश्चन पेपर के लास्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाओगे, जो कि है आपके लिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फिफ्टीन क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है observe the table given below carefully and write answer of the following questions. अब देखो ये जो क्वेश्चन है, जैसे आप पहले टेबल को अच्छे से देख लो, जिसमें पहले सीरियल नंबर है, उसके बाद आइटम जैसे पोटैटो, टमाटो, कैरेट, रेडिश, इनकी नाम दे रखे हैं आपको और उनका कॉस्ट दे रखा है। जैसे पोटैटो का कॉस्ट देखो ट्वेंटी रुपी पर के जी है, तो टोमेटो का कॉस्ट फोर्टी रुपीज़ पर के जी है, कैरेट का थर्टी रुपीज़ पर के जी है और उसके बाद रेडिश का टेन रुपीज़ पर के जी है, ठीक है भाई। ये तो हमें इसके रेट पता लग गए। अब इसकी बेसिस पे फोर क्वेश्चन हैं, स्मॉल पार्ट्स हैं इसके, जिसे हमें सॉल्व करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे फर्स्ट पार्ट में बोला जा रहा है what would be the cost of half K G of potato. अब पोटैटो का कॉस्ट अगर हमें पता है तो हम इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो हम इस टेबल में से क्या करेंगे, पोटैटो का कॉस्ट देख लेंगे, वो आपके पास क्या है ट्वेंटी रुपीज पर के जी है। तो हम लोग ट्वेंटी को क्या करेंगे, यहाँ पे वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। यहाँ ट्वेंटी लिखोगे और इसका वन बाय टू करोगे तो आपके पास ये ट्वेंटी डिवाइड बाय टू हो जाएगा पहले तो। अब टू वन जा टू, टू टेन जा आपके पास क्या आता है, ट्वेंटी आता है, तो आप लिखोगे टेन, टेन का मतलब हो गया रुपीज टेन लिख दोगे अपने आंसर में। उसके बाद नेक्स्ट आपको बोला जा रहा है टोमेटो का वन बाई फोर्थ निकालने के लिए बोला जा रहा है। जैसे ये है what would be the cost of one by fourth K G of tomato. तो पहले हम टोमेटो का कॉस्ट देख लेते हैं, तो वो आपके पास कितना है, फोर्टी है, ठीक है। तो हम फोर्टी को क्या करेंगे, ये जो फोर्टी आपके पास है इस फोर्टी का वन बाई फोर करेंगे, ठीक है। वन बाई फोर करना बहुत आसान है, आप फोर्टी को वन से मल्टीप्लाई करोगे, फोर्टी डिवाइड बाई फोर है आपके पास, तो आप यहाँ पे फोर वन जा फोर और फोर टेन जा आपके पास क्या आ रहा है, फोर्टी आएगा। तो यहाँ पे भी आपका आंसर टेन आएगा। टेन का मतलब क्या होगा, रुपीज टेन हो जाएगा आपका। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है find the cost of five K G of carrot. अब कैरेट की जो कॉस्ट है वो देख लेते हैं, तो इसका कॉस्ट आपके पास थर्टी रुपीज आ रहा है, ठीक है, थर्टी रुपीज पर के जी है आपके पास है, और थर्टी रुपीज जो पर के जी है आपके पास, इस थर्टी को आपने क्या करना है, फाइव से मल्टीप्लाई कर लोगे, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। तो जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आंसर क्या आएगा, वन फिफ्टी आ जाएगा। तो वन फिफ्टी को हम लिख सकते हैं रुपीज वन फिफ्टी।
ठीक है, इस तरह से आपने क्या किया, इस थर्ड पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया। और उसके बाद लास्ट पार्ट फोर्थ पार्ट में आपको बोला जा रहा है Mohan bought half K G of tomato and half K G of radish, how much did he pay for that. सबसे पहले हमें ना इस टोमेटो का कॉस्ट निकाल लेते हैं। टोमेटो कितना है, तो टोमेटो के बारे में बोला जा रहा है कि हाफ के जी, तो टोमेटो का कॉस्ट कितना था, फोर्टी रुपीज़ था। तो फोर्टी रुपीज़ का पहले हम हाफ करेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद प्लस का साइन, और उसके अलावा रेडिश का भी हाफ के जी, तो रेडिश का भी कॉस्ट देख लेते हैं। तो रेडिश का कॉस्ट देखो, प्लस का साइन लगा लोगे और प्लस का साइन लगाने के बाद जो रेडिश का कॉस्ट है अब वो देख लेते हैं। ये जो इसका कॉस्ट है ये आपके पास टेन रुपीज़ पर के जी है, ठीक है। तो टेन रुपीज़ पर के जी जो हमारे पास ये कॉस्ट है इसका भी हम हाफ कर लेंगे, ठीक है। तो टेन रुपीज़ का हाफ करोगे तो आप ten multiply by one by two करोगे, यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगा लेता हूँ। अब फोर्टी को पहले टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास इसे सॉल्व करोगे तो आपके पास ये ट्वेंटी आ जाएगा। तो ट्वेंटी तो फर्स्ट पार्ट का हो गया। अब ये सेकंड जो यहाँ दिख रहा है टू वन जा टू और टू फाइव जो आपके पास क्या आ रहा है टेन आ रहा है, तो ये फाइव रुपीज़ यहाँ से आ जाएगा। ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय वन किया ट्वेंटी आ गया, फाइव मल्टीप्लाई बाय वन करोगे फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे दोनों को प्लस करोगे तो आपके पास क्या आ गया ट्वेंटी फाइव आ गया। तो इस फाइनल आंसर को आप लिख सकते हो रुपीज़ ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को, यानी क्वेश्चन नंबर जो आपके पास लास्ट था ये फिफ्टीन क्वेश्चन जो था, इसके फोर्थ पार्ट को कंप्लीट कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपने इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ सकूं, और चैनल friendspreparation को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। एक रिक्वेस्ट और है कि मेरा एक और चैनल है मेरे नाम से, mrkrishnashah, इस चैनल को भी Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ इस चैनल पर तो उसकी नोटिफिकेशन भी आपको रिसीव हो सके। अगर आप Kendriya Vidyalaya के स्टूडेंट हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिए, जिसमें मैंने आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आप चाहो तो आप मुझसे WhatsApp पे भी कनेक्ट हो सकते हो, उसका लिंक भी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, जहाँ चैट पर मैसेज पर अपने सारे डाउट मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.